हे वाईटीबीएस की हलचल, welcome back to the channel. दोस्तों आज हम वीडियो लेकर के आए हैं comparison between Kashmir and Manali. बहुत ही रेयर ये वीडियो है, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडियम पर आपको ऐसा कंपैरिजन नहीं दिखाई देगा। बहुत लंबे research के बाद स्पेसिफिक जानकारी मैं ytbharat channel पर आपके लिए लेकर के आया हूं। तो इसी तरह की बहुत ही स्पेशल जानकारी हासिल करने के लिए, इंफॉर्मेशन लेने के लिए ytbharat channel को अभी नीचे रेड बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक कर दीजिए और अगर कोई जा रहा है manali या kashmir या जाने का प्लान कर रहा है तो उसको ये वीडियो शेयर कर दीजिए। आइए शुरू करते हैं इस कंपैरिजन वीडियो को। दोस्तों kashmir और manali के इस कंपैरिजन वीडियो को दिखाने के लिए मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन से आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। यहां पर आपको सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल हो रही होंगी। kashmir वर्सेस manali का यह कंपैरिजन वीडियो है। आइए शुरू कर देते हैं एक एक करके जानकारी हासिल करना। दोस्तों कंपैरिजन मेरे पॉइंट्स जो हैं वो बेस्ड हैं सिक्स थ्योरीज पर, जिसमें मैं सबसे पहला पॉइंट आपको बता रहा हूं how to reach from Delhi, यानी कि आप किस तरह से दिल्ली से kashmir या आप manali पहुंच सकते हैं, क्या-क्या माध्यम है। इसके बाद प्लेसेस टू विजिट, वहां पर आप कौन-कौन से स्थान घूमेंगे kashmir और manali के अंदर जो एक स्टैंडर्ड पैकेज के अंदर होते हैं। पैकेज कॉस्ट क्या हो सकती है, कंक्लूजन क्या होगा, कौन सा स्थान ज्यादा बेटर रहेगा एज अ विजिटर आपका, एज अ ट्रैवलर आपके लिए। ट्रस्टेड ट्रैवल कंपनी कौन सी हो सकती है, क्योंकि आज के टाइम पे ये बहुत बड़ा सवाल है कि ट्रैवल कंपनी पैसा लेके भाग जाती हैं, सही से सर्विसेज नहीं प्रोवाइड करती हैं। तो ytbharat channel पर मैं आपको एक ट्रैवल कंपनी का नाम दूंगा, वीडियो के टाइटल में भी उसका मोबाइल नंबर मेंशन कर दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। वहां पर जाकर के आप manali या kashmir का पैकेज आराम से ले सकते हैं, बहुत ही बढ़िया और अच्छी सर्विसेज के साथ। सेफ्टी क्या होगी, ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है। तो इन सारी इंफॉर्मेशन को आइए एक एक करके स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड में सबसे पहले आपको हम बताएंगे how to reach Kashmir and Manali from Delhi. यहां पर kashmir से अगर आप दिल्ली पहुंचना चाहते हैं तो आपको क्या लेना होगा, कौन-कौन से माध्यम हो सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा एयर के थ्रू अगर आप जाना चाहते हैं तो आप दिल्ली से श्रीनगर एयरपोर्ट के लिए फ्लाइट्स आप पिक कर सकते हैं। और अगर आप manali से, manali के लिए अगर दिल्ली से जाते हैं तो उसके लिए आपको भुंतर एयरपोर्ट की फ्लाइट लेनी होगी दिल्ली से। भुंतर एयरपोर्ट लगभग 50 किलोमीटर है manali मॉल रोड के आसपास की लोकेशन से, कि लगभग आपको 50 किलोमीटर क्रॉस करने में डेढ़ से दो घंटे लग सकते हैं। तो kashmir अगर आप जाएंगे तो दिल्ली से डायरेक्ट फ्लाइट है श्रीनगर की, क्योंकि आपका पैकेज हमेशा श्रीनगर से स्टार्ट होता है kashmir का, तो आपके लिए वो नियरेस्ट पड़ेगा। 10-12 किलोमीटर के अंदर आपका होटल वहां पर उपलब्ध होगा। जबकि अगर manali की कंपेयर करें बाय एयर अगर जाएंगे तो 50 किलोमीटर का डिस्टेंस हो सकता है। इस चीज को आप ध्यान में रखिए अगर आपका mode of transport by air है। अब दूसरे ट्रांसपोर्ट पर चलते हैं। अगर आप ट्रेन की बात करें तो दिल्ली से Kashmir अगर आप जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको जम्मू जाना होगा और जम्मू के लिए दिल्ली से बहुत सारी ट्रेन चलती हैं। जम्मू जाइए, जम्मू के बाद वहां से आप टैक्सी सर्विस लेकर के Kashmir जा सकते हैं, जहां श्रीनगर, वहां से आपका टूर पैकेज क्योंकि स्टार्ट होगा। इसके बाद अगर आप बात करें ट्रेन से अगर आप Manali जाते हैं तो कोई भी डायरेक्ट ट्रेन तो है नहीं, या तो आपको जाना पड़ेगा चंडीगढ़ एयरपोर्ट या आपको जाना पड़ेगा कालका रेलवे स्टेशन। तो कालका या चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन से आपको टैक्सी या बस हायर करनी पड़ेगी और उसके बाद आप Manali पहुंच सकते हैं। नेक्स्ट मीडियम की बात कर लेते हैं। अगर बस का सफर करना चाहते हैं तो बस के लिए दिल्ली से जम्मू की डायरेक्ट बस चलती हैं, कश्मीरी गेट से आप ले सकते हैं। तो कश्मीरी गेट से लेकर के आप जम्मू चले जाइए, जम्मू से वहां से आप टैक्सी करके फिर श्रीनगर चले जाइए। बस की अगर दिल्ली से Manali की बात करें तो क्या कहने, सबसे अच्छी सर्विसेज हैं दिल्ली से Manali की। वॉल्वो बस सर्विस बहुत सारी हैं, प्राइवेट भी ले जा सकते हैं, गवर्नमेंट भी ले जा सकते हैं। और अगर रोडवेज की बस करें तो सस्ती, बढ़िया, सुंदर, टिकाऊ पड़ेगी, जा करके आराम से सेलिब्रेट कर सकते हैं। बस कंफर्टेबिलिटी कम होती है और नॉन एसी ये बसेज होती हैं जो रोडवेज की हैं। इसके बाद अगर ड्राइव की बात करें तो कार से आप दिल्ली से Kashmir आराम से पहुंच सकते हैं, बहुत अच्छा रोड है। और दिल्ली से आप Manali आराम से पहुंच सकते हैं, बहुत अच्छा रोड है और, और अच्छा बनाया जा रहा है। कनेक्टिविटी के मामले में कार से ड्राइव करेंगे तो दोनों ही ऑप्शन जगह के लिए बेटर रहेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। पहला आपका पॉइंट क्लियर होगा कैसे आप Kashmir या Manali पहुंचे। प्लेसेस टू विजिट पर आ जाते हैं, कौन कौन से स्थान हैं Kashmir के अंदर और Manali के अंदर घूमने के लिए। सबसे पहले जब आप Kashmir पहुंचेंगे तो वो आपका पिकअप किया जाएगा श्रीनगर एयरपोर्ट से, या अगर आप किसी तरह से पहुंचते हैं तो श्रीनगर आप पहुंच जाइए रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट बस स्टैंड, वहां से आपका पिकअप कर लिया जाएगा। और Manali अगर आप बात करते हैं तो Manali आप अगर पहुंच रहे हैं वॉल्वो बस स्टैंड पर तो वहां से आपका पिकअप कर लिया जाएगा। और पिकअप करने के बाद जो आपका Kashmir के अंदर जो साइट सीन स्टार्ट होगा वो मैं आपको बताता हूं। सबसे डे वन पर जो श्रीनगर का साइट सीन होगा उसके अंदर आपको श्रीनगर के मुगल गार्डन के अंदर घुमाया जाएगा। मुगल गार्डन आपका निशात है, the garden of delight, Shalimar the garden of love, Chashma Shahi the royal spring and Kashmir largest almond garden. तो इतने सारे गार्डन हैं आपको जहां पर आपको घुमाया जाएगा। <clears throat> और Manali की अगर बात करें तो लोकल साइट सीन आपका डे वन पर होता है। लोकल साइट सीन में जो प्लेसेस होते हैं खास करके वो होते हैं Hadimba temple, Manu temple, Van Vihar, club house, Tibetan monastery, Vashisht temple और कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं, एक आध इसमें प्लस हो सकता है, एक आध इसमें माइनस हो सकता है। अब चलते हैं डे टू पर, जब आपका साइट सीन स्टार्ट हो रहा है तो डे टू पर आप अगर Kashmir का पैकेज लेते हैं तो श्रीनगर से sonmarg को आपको ट्रांसफर किया जाएगा। 87 किलोमीटर की यात्रा होती है, लगभग तीन घंटे लेती है। और रास्ते में आपको Sindh river, apple valley, fishing point, rafting point, गंग, गंगीर वाला कड़ाल, ऐसी जगह पर आपको व्यू करवाया जाएगा, साइट सीन करवाया जाएगा। इसके बाद डे टू पर अगर Manali की आप बात करें तो आपका डे टू बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। सर्दियों के दिनों में जाएंगे तो आपको वहां पर आपके होटल से सोलांग वैली ले जाया जाएगा। गर्मियों के दिनों में जाते हैं तो आपके होटल से आपको ले जाया जाएगा रोहतांग पास। दोनों ही स्नो पॉइंट हैं, लेकिन फर्क सिर्फ ये है कि सर्दियों में आप जाते हैं खास करके नवंबर मिड से लेकर के और जन आ, मार्च के स्टार्टिंग तक, तो आपको लाइव स्नोफॉल मिल सकती है। manali के अंदर जो आपका सोलांग वैली है, लाइव स्नोफॉल आपको मिल सकती है। सिटी में भी आपको बहुत अच्छी स्नोफॉल मिलेगी। तो जहां पर आप पहुंचेंगे सोलांग वैली, तो सोलांग वैली में जब आप जाएंगे तो वहां पर बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटी करने को मिलेगी आपको। पैराग्लाइडिंग मिलेगी, स्नो मिलेगी, स्नो स्कूटर आपको मिल सकता है, रोपवे आप कर सकते हैं, बहुत अच्छा रोपवे है सोलांग वैली के अंदर। और बहुत सारे और एडवेंचर एक्टिविटी कर सकते हैं। अपनी कॉस्ट पर आपको करनी होगी, आपको ये पैकेज में इंक्लूडेड नहीं होगा। और अगर आप इसकी डिटेल हासिल करना चाहते हैं तो मेरे पुराने वीडियो में जाकर के बहुत ही डिटेल्ड वीडियो मैंने बनाए हैं manali के इन सारे साइट सीन के बारे में, पैकेजेस के बारे में, आप जाकर के देख सकते हैं। ये कंपैरिजन वीडियो है। उसके बाद डे थ्री पर चलते हैं। sonmarg से gulmarg ट्रांसफर किया जाएगा। दोस्तों gulmarg हेवन है, यकीन मानिए। एडवेंचर एक्टिविटी के मामले में सोलांग वैली रोहतांग पास से बेहतर है gulmarg. वहां पर बहुत अच्छा गोल्फ कोर्स है, गंडोला राइड्स है जो वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट जो रोपवे है वो गंडोला राइड है, gulmarg के अंदर ही है। उसके बाद आप पूरा साइट सीन करेंगे, gulmarg की एडवेंचर एक्टिविटी जितनी भी है वो सारी आप अपनी ऑन कॉस्ट पे करेंगे, सिर्फ आपको पहुंचाया जाएगा डेस्टिनेशन पे। और अगर आप manali की बात करें तो डे थ्री पर आपको होटल से कुल्लू मणिकरण के रास्ते पे ले जाया जाएगा। कुल्लू मणिकरण के रास्ते में आप कुल्लू फैक्ट्री देख सकते हैं, शॉल फैक्ट्री देख सकते हैं, वैष्णो देवी टेम्पल आप जा सकते हैं। और इसके साथ उसके बाद आपको मणिकरण गुरुद्वारा ले जाया जाएगा, वहां पर जाकर के आप स्नान करिए। सल्फर स्प्रिंग का वाटर है, बहुत ही जबरदस्त स्नान का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। उसके बाद बाबा जी का दर्शन करिए, लंगर प्रसाद लीजिए और लंगर प्रसाद लेने के बाद आप वापस निकल जाइए अपने होटल की तरफ manali के लिए। रास्ते में आप क्या कर सकते हैं, कसोल का पूरा पार्वती आउटर पड़ता है आपका, वहां पर रुक करके आधे घंटे के लिए आप अपने ड्राइवर को बोल के रुक सकते हैं किसी ब्रिज पॉइंट पे जो क्रॉस हो रहा होगा नदी को, वहां पर जाकर के आप बहुत सुंदर पिक्स क्लिक करवा सकते हैं। जब भी मैं जाता हूं पिक्स क्लिक करवाता हूं। तो ये आपका डे थ्री कंप्लीट हो गया है। तो manali में आपका जो पैकेज होता है वो थ्री नाइट फोर डेज का ही होता है, केवल manali manali का। वॉल्वो लेके तो आप फाइव नाइट सिक्स डेज का पड़ जाएगा, लेकिन अगर आप वैसे पैकेज की बात करें तो थ्री नाइट फोर डेज का पड़ता है। kashmir का सिक्स नाइट सेवन डेज का मैं आपको पैकेज ये बता रहा हूं, जो सिर्फ आपका kashmir से स्टार्ट हो रहा है सिक्स नाइट सेवन डेज का। उसके बाद आप kashmir की हम सिर्फ बात करेंगे, डे फोर पर आप gulmarg से pahalgam आपको ट्रांसफर करवाया जाएगा और pahalgam से जब आपको ट्रांसफर करेंगे तो यात्रा आपकी लगभग चार किलोमीटर होने वाली है। सबसे बड़ा जो ट्रैवल का टाइम है वो इसी दिन आपका लगने वाला है। 98 किलोमीटर की करीब यात्रा है ये। रास्ते में आप घूम सकते हैं सैफरॉन वैली, मटन मंदिर, bat factory, apple valley, leader river, Awantipora range और राफ्टिंग पॉइंट। यहां पर जगह पर आप जाकर के घूम सकते हैं।
उसके बाद डे फाइव पर आपको फुल डे pahalgam के लिए आपको रेस्ट के लिए दिया जाएगा। उसके बाद आप लोकल टैक्सी करके pahalgam के चारों तरफ घूम सकते हैं। बहुत सारे पॉइंट्स है वहां पर, आप वहां पर जाकर के आप खुद बातचीत कर सकते हैं। pahalgam में घूमना चाहें तो घूम सकते हैं। हम आपको जो प्रोवाइड कर रहे हैं वो pahalgam का स्टे की ही फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, जाकर के आप रेस्ट कर सकते हैं। घूमने फिरने का मन हो तो पूरा घूम लीजिए। चारों तरफ से pahalgam का जो ये आपका होटल रिजॉर्ट है वो बहुत ही सुंदर वादियों से घिरा हुआ है, अपने आप में ही टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। उसके बाद डे सिक्स पर आपको जो ट्रैवल एजेंट है वो pahalgam से श्रीनगर आपका ट्रांसफर करेगा। श्रीनगर जब आपको ट्रांसफर करेगा तो वहां पर श्रीनगर में आप शिकारा राइड करेंगे डल लेक के अंदर और उसके बाद आपका ओवरनाइट स्टे रहेगा houseboat के अंदर, जो बहुत ही अलग तरह का एक्सपीरियंस होगा। और इस houseboat के अंदर आपको और भी सर्विसेज प्रोवाइड करी जाएंगी जो मैं आगे आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। अब बात कर लेते हैं पैकेज कॉस्ट के बारे में, जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस पूरे वीडियो का। तो पैकेज कॉस्ट की हम बात कर रहे हैं, सबसे पहले आपको बता देते हैं इस Kashmir सिक्स नाइट सेवन डेज और Manali थ्री नाइट फोर डेज का पैकेज ये कितने का पड़ने वाला है। दोस्तों मैं आपको पर पर्सन के हिसाब से बताने जा रहा हूं और अगर आप कपल जा रहे हैं या थ्री फोर फाइव जितने भी लोग जा रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। कुछ ही कम भी हो सकता है अगर आप ज़्यादा लोग जा रहे हैं, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। ट्रैवल एजेंट को जो मैंने टाइटल में नंबर दिया है वहां पे कॉल करके आप बुक करा सकते हैं, सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूं आपका सबसे पहले kashmir का six night seven days honeymoon package का कॉस्ट तेरह हजार पांच सौ रुपये पड़ता है। लगभग एस्टिमेटेड कॉस्ट है पर पर्सन की आज की डेट में तेरह हजार पांच सौ रुपये, जिसमें आपको हनीमून इंक्लूजन में candle light dinner, flower bed decoration, cutting cake once during the stay house boat में आपको मिलेगा। तो ये आपको कुछ फैसिलिटी मिलेंगी। Manali अगर आप बात करें तो हनीमून इंक्लूजन पैकेज में आपको candle light dinner, flower bed decoration, बादाम मिल्क, केक मिलेगा और ये सब फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाएंगी। उसके बाद चलते हैं आपको लेकर के आपको बता देते हैं नॉन honeymoon package आपका लगभग पड़ेगा तेरह हजार रुपए का kashmir के अंदर, और Manali के अंदर आप बात करें तो नॉन honeymoon package आपका पर पर्सन सिक्स थाउजेंड रुपीज के आसपास पड़ने वाला है। और जो अब दोनों पैकेज की फैसिलिटी है वो एक एक करके आपको बताना हम स्टार्ट कर देते हैं। दोनों पैकेजेस में क्या क्या फैसिलिटी होंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं kashmir पैकेज की। दोनों में जो कॉमन है हनीमून नॉन honeymoon package में वो आपको वन रूम का एकोमोडेशन मिलेगा, डिलक्स रूम होगा, डबल शेयरिंग बेसिस पे आपको मिलेगा, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी मिलेगी डे वन से लेकर के डे लास्ट तक आपको इंडिविजुअल कैब आपको प्रोवाइड करी जाएगी, ले जाएगी घुमा के वापस आपके होटल में और श्रीनगर एयरपोर्ट से पिक एंड ड्रॉप करेगी। तो सब कुछ आपका कैब की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाएगी। जितने भी सिक्स नाइट सेवन डेज का आपका स्टे होगा उस दिन में आपको हर दिन होटल की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी और लास्ट वाले दिन श्रीनगर में आपको houseboat की फैसिलिटी आपको प्रोवाइड की जाएगी। और इसके बाद पिकअप एंड ड्रॉप तो मैंने आपको बताया श्रीनगर एयरपोर्ट से। ब्रेकफास्ट डिनर ये आपको प्रोवाइड किया जाएगा क्योंकि लंच टाइम पर आप ज़्यादातर बाहर रहते हैं तो लंच किसी भी पैकेज में आपको प्रोवाइड नहीं किया था। अब बात कर लेते हैं Manali में आपको क्या क्या फैसिलिटी मिलेंगी। नॉन हनीमून और हनीमून दोनों पैकेज के अंदर आपको ब्रेकफास्ट डिनर हर दिन मिलेगा, एकोमोडेशन मिलेगा one double room sharing basis पर आपको डिलक्स रूम के अंदर।
कार से सारा ट्रांसफर, साइट सीन सब कुछ आपको इंडिविजुअल कार से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ये सबसे खास बात है इस पैकेज की। और वॉल्वो बस की टिकट आपको प्रोवाइड की जाएगी इसी सेम कॉस्ट में जो दिल्ली से manali और वापस दिल्ली आपको ले जाएगी। तो ये पैकेज की कॉस्ट के बारे में बात हो गई। अब चलते हैं, हम आपको बता देते हैं कि कौन सा बेटर है, उसमें मेरा क्या कंक्लूजन है, मेरा क्या एक्सपीरियंस है, वो मैं आपको अपना एक्सपीरियंस आप शेयर करने जा रहा हूं, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है अब इस वीडियो का। दोस्तों अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो मेरे अकॉर्डिंग जो manali की कनेक्टिविटी है दिल्ली से वो अच्छी बेटर है, लेकिन अगर आप बाय एयर अगर आप कनेक्टिविटी की बात करें तो kashmir ज़्यादा बेटर रहेगा। कनेक्टिविटी के मामले में दिल्ली से manali सस्ता पड़ता है, पास में भी है, और kashmir थोड़ा सा दूर पड़ेगा आपको और थोड़ा सा आपको कनेक्टिविटी में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। उसके बाद साइट सीन की बात करें तो साइट सीन के मामले में kashmir का कोई तोड़ नहीं है। अगर धरती पर स्वर्ग है तो यही है, यही है, यही है, ये kashmir के बारे में बोला जाता है। लेकिन सिर्फ एक ही प्रॉब्लम होने वाली है कि पैकेज की कॉस्ट जो खर्चा होता है वो kashmir में ज़्यादा पड़ता है। manali में अगर आप कंपेयर करें तो अगर आपके पास कम बजट है तो कम बजट में सुंदर, सस्ता, टिकाऊ अगर इस चीज़ को आप साबित करना चाहते हैं तो आप manali जाके एक्सपीरियंस कर सकते हैं। खास करके ये जो अब टाइम आ रहा है नवंबर से लेकर के मार्च के दिनों में, इसमें तो kashmir बिल्कुल जन्नत हो जाती है। आप एक बार जरूर लाइफ में होकर के आइए manali, ये एक्सपीरियंस आपको शायद हमेशा के लिए याद रह जाएगा। लेकिन अगर आप पहले manali होकर के आए हैं तो kashmir अगर आप जाएंगे तो आप manali से बहुत फार बेटर एक्सपीरियंस प्राप्त कर सकते हैं। यहां पर सिर्फ एक ही सवाल आता है बजट का। उसके बाद पैकेज कॉस्ट की बात करें तो मैंने आपको बता ही दिया कि kashmir का पैकेज हमेशा कॉस्टली पड़ता है। सिक्स नाइट सेवन डेज का भी है, ये भी बात हो सकती है। होटल भी बहुत सारे आपको देते हैं, साइट सीन भी बहुत दूर दूर आपको करने के लिए आपको मिलते हैं, तो ट्रैवल कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। और उसके बाद अगर आप manali की बात करें तो ज़्यादा कोई इतना कोई डिस्टेंस है नहीं, आपका लोकल साइटिंग लोकल में ही होती है। सोलांग वैली आपका पंद्रह किलोमीटर के दूर है और जो आपका मणिकरण पड़ता है वो आपका अस्सी से पिचासी किलोमीटर के आसपास पड़ता है, तो कोई इतना खास कोई डिस्टेंस नहीं है। पैकेज कॉस्ट इसलिए जो है वो manali की हमेशा सस्ती पड़ती है, kashmir की हमेशा ज़्यादा पड़ती है। सेफ्टी के मामले में इस टाइम kashmir भी बहुत सेफ है, manali भी सेफ है, दोनों में आप आराम से सेफली जा सकते हैं, चाहे आप कपल हों चाहे आप फैमिली के साथ जा रहे हों। पैकेज ऑप्शन की आप बात करें तो वो मैंने आपको बता ही दिया, सारे package option honeymoon, non honeymoon ये आप ले सकते हैं जैसा भी आप चाहें। अगर आप हनीमून कपल हैं और बजट की कोई इश्यू है तो आप नॉन honeymoon package लेकर के भी जा सकते हैं, एक्सपीरियंस आपका बेटर ही रहेगा। स्नोफॉल डेज की अगर आप बात करें तो kashmir में जो स्नोफॉल का एक्सपीरियंस है वो बहुत अच्छा होता है, लेकिन अगर आप manali में भी जाते हैं तो आपका कम बजट में बहुत ही मेमोरेबल एक्सपीरियंस रह सकता है। तो दोस्तों ये सब चीज़ें मैंने आपको बताई, उम्मीद करता हूं आपको ये सारी जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। पूरी स्लाइड में आपने सारी इंफॉर्मेशन ले ली होगी, आपको एक एक करके मैंने आपको बताया, सब चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी उम्मीद करता हूं। इससे जुड़े हुए अगर आपके फिर भी कोई सवाल रह जाते हैं तो ytbharat पर आप comment करके पूछ सकते हैं।
इसके साथ साथ अगर पैकेज बुक करना चाहें तो वो मैंने आपको बता ही दिया कि आप जो मैंने वीडियो के टाइटल में ट्रैवल एजेंट का नंबर दिया है वहां पर जाकर के आप कॉल करके इस पैकेज को बुक करवा सकते हैं। YTbharat पर बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTbharat channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।